दोस्तों, हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL में आपको 250 से भी अधिक कोर्स मिलेंगे, जो कि UGC NET, PGT Economics, assistant professor, इसके अलावा UPSC economics optional, MA economics and UG economics के हैं। इसके अलावा इस पूरे के पूरे एप्लीकेशन में आपको वीडियो कोर्स के अलावा टेस्ट सीरीज और नोट्स भी मिलेंगे। इसके अलावा फ्री नोट्स अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो आप हमारी एप्लीकेशन के जो 3 डॉट है उसमें आपको स्टडी मटेरियल का ऑप्शन मिलेगा, यहां से आप फ्री नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम इस वीडियो में आप बच्चों से डिस्कस करेंगे थ्योरी ऑफ सरप्लस वैल्यू के बारे में। बच्चों, थ्योरी ऑफ सरप्लस वैल्यू का मतलब क्या है, पहले मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से समझा देता हूं, उसके बाद फिर हम इसी थ्योरी पे वापस आ जाएंगे। देखिए, जैसे एक होता है लैंडलॉर्ड या मालिक कह सकते हो, यानी कि ओनर हो गया, और एक हो गया उसका लेबर यानी कि एम्प्लॉय। ठीक है जी। जैसे मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल से समझाने का कोशिश करूंगा, मैं पहले आपको समझा देता हूं कंसेप्ट क्या है, फिर हम थ्योरी पर आ जाएंगे। मैंने एक लेबर को बुलाया, मतलब बिजली का कुछ काम खराब हो गया था, जिससे मैंने कहा उसको कि भाई आप मेरे यहाँ, मतलब दुकान पे गया और मैंने कहा कि भाई मेरे यहाँ इलेक्ट्रिसिटी खराब है, आप आ जाओ, फोन कर दिया। तो जो मालिक है उसने भेजा लेबर को, और जो उसने चार्ज किया, मैं मान लेता हूं सिंपल तरीके से चार्ज किया, वो किया 1000 रुपए। अब क्वेश्चन ये है कि क्या 1000 रुपए सारा का सारा लेबर का है? कार्ल मार्क्स कहते हैं क्योंकि ये जो प्रोडक्शन किया है, ये जो यूटिलिटी क्रिएट की है, ये की है लेबर ने, इसलिए सारा का सारा पैसा लेबर को मिलना चाहिए। लेकिन सारा का सारा पैसा लेबर को नहीं मिलता, बल्कि लेबर को मिलते हैं केवल 200 रुपए, यानी कि उसके जो 800 रुपए हैं वो एक तरीके से 200 रुपए दिए जाएंगे लेबर को, और जो 800 रुपए हैं वो रख लेगा कैपिटलिस्ट, जो ऑनर है मालिक, वो रख लेगा। ठीक है जी। लेकिन ऑनर का लालच जो है वो लगातार बढ़ेगा, वो चाहता है कि ये जो प्रॉफिट 800 रुपए है ये 800 से बढ़कर उसका ज्यादा हो जाए, मोर प्रॉफिट हो जाए, मोर प्रॉफिट हो जाए, मतलब उसको तसल्ली नहीं हो रही है। अब मोर प्रॉफिट करने के लिए वो क्या करेगा, मोर प्रॉफिट करने के लिए या तो वो लेबर को कम सैलरी दे, पहला तरीका तो ये है, लेकिन लेबर को तो ऑलरेडी कम सैलरी मिल रही है। दूसरा तरीका ये है कि वो जो कैपिटल है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट करे, कैपिटल इन्वेस्टमेंट करे। कैपिटल इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि जो 800 रुपए ओनर ने कमाए हैं उससे वो नई नई मशीनें खरीदे, नई नई कलपुर्जे खरीदे, नए नए इक्विपमेंट खरीदे, जिसकी वजह से वो अब पहले से ज्यादा पैसे कमा पाए। लेकिन जो लेबर को मिलेगा वो पहले से कम पैसा मिलेगा। या आप, क्योंकि हम प्रपोर्शन की बात कर रहे हैं ना, यहां पे देखिए 20% मिला, यहां पे 30% मिला, मान लीजिए 3000 रुपए मिले केवल। यानी कि इस केस में उसने क्या किया, 300 रुपए देने का मतलब ये हुआ कि 1700 रुपए अपने पास रख लिए। यानी कि इस केस में आप देखिए प्रोडक्शन कितने का हो रहा है, 1000 रुपए का, लेकिन डिमांड कितनी, लेकिन वास्तव में एक की डिमांड दूसरे की सप्लाई होती है। तो इस तरीके से आप देखोगे तो प्रोडक्शन लगातार बढ़ता चला जाएगा, लेकिन जो डिमांड है, क्योंकि ऑनर जो है वो लेबर को कम पैसे दे रहा है, वो घटती चली जाएगी। धीरे धीरे इनके बीच में वर्ग संघर्ष पैदा होगा और जो वर्ग संघर्ष है वो कैपिटलिस्ट को खराब खत्म कर देगा। इसी थ्योरी को बच्चों हम बोलते हैं सरप्लस वैल्यू। अब मैं आपको डिटेल में समझाता हूं किस तरीके से सरप्लस वैल्यू होती है।
तो दोस्तों मैं आपको वीडियो शुरू कराऊं उससे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूं कि अगर आपने हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड जरूर कर लें, यहां पर आपको बहुत सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मैं आपको आगे बताता हूं। The value of each goods is determined by the amount of labour engage in the production, यानी कि हर गुड्स की जो वैल्यू है वो लेबर जो अंगेज हो रहा है उस पर काम करती है। मान लीजिए हजार रुपए का आपने काम किया, लेबर वैल्यू है, तो यही उसका प्राइस होना चाहिए। In a capital societies division two classes, सबसे पहला कैपिटलिस्ट है, दूसरा वर्किंग क्लास है। लेकिन जो प्रोडक्शन करने का काम कर रहा है वो लेबर क्लास कर रहा है, वर्किंग क्लास कर रहा है, लेकिन सारा का सारा पैसा कैपिटलिस्ट वर्किंग क्लास को नहीं देता, बल्कि उसका कुछ हिस्सा अपने पास रख लेता है, जिसको कि उन्होंने एक्सप्लोटेटिंग एक्सप्लोटेशन ऑफ लेबर कहा। क्योंकि लेबर को एक्सप्लोटेशन किस तरीके से किया जाता है, क्योंकि इसका बड़ा हिस्सा जो पूंजीपति है, कैपिटलिस्ट है, वो अपने पास रख लेता है और बहुत छोटा सा हिस्सा लेबर को दे रहा है। आगे हम बात करते हैं तो यहां पे हमें बताया हुआ है कि the value given to labour is called essential labour, यानी कि मिनिमम पैसा दिया जाएगा। The part of value kept by capitalist is called surplus value. तो बच्चों Surplus Value की थ्योरी पढ़ रहे हैं हम, ये समझने की कोशिश कर रहे हैं किस तरीके से कैपिटलिस्ट पिशाच है, किस तरीके से वो खुद ही अपने आप को खाने, मतलब खुद ही लोगों का किस तरीके से शोषण करता है। तो Surplus Value का मतलब है the value of goods made by the labour minus wage of the labour, यानी कि जैसे हमने आपको कहा कि हजार रुपए का प्रोडक्शन किया, जिसमें से दो सौ रुपए को उसने पेड किया लेबर को, तो जो आठ सौ रुपए बचा वो सरप्लस हुआ, उसको बोलते हैं Surplus Value. ये सारा का सारा किसको मिलेगा? ये सारा का सारा मिलेगा पूंजीपति को, ये कैपिटलिस्ट को ही मिलेगा। अब कैपिटलिस्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है? कैपिटलिस्ट का ऑब्जेक्टिव है अपने सरप्लस को बढ़ाना। सरप्लस बढ़ाने के लिए वो क्या कर सकता है? Working more hour than worker, यानी कि working more hours than working workers, more hour working, ये थोड़ा सा गलत है, work more hour than labour, ये क्या है? यानी कि इसका मतलब है कि increase working hour of labour, working hours of labour. एक तरीका तो ये है कि आप क्या करो, लेबर के काम के घंटे बढ़ा दो या उनकी सैलरी घटा दो। लेकिन बच्चों ये दोनों ही पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो वर्कर है वो ऑलरेडी बारह घंटे काम कर रहा है, चौदह घंटे काम कर रहा है, वो कैसे ज्यादा घंटे काम कर सकता है। दूसरा, वो लेबर की सैलरी भी नहीं घटा सकता, क्योंकि लेबर ऑलरेडी सब्सटेंस लेवल पे काम कर रहा है, दो सौ रुपये भी मत दो तो वो मर जाएगा बेचारा, खाना भी तो खाना है उसको। तीसरा जो तरीका है वो है कि आप क्या करो, लेबर की प्रोडक्टिविटी बढ़ा दो। लेबर की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए जो तरीका पूंजीपति यूज करता है वो ज्यादा से ज्यादा कैपिटल यूज करता है। अब यहां पे उन्होंने बात की इनकम की। इनकम के देखिए दो हिस्से हो जाते हैं। पहला हमने आपको बताया डब्ल्यू वेज, दूसरा हमने आपको बताया प्रॉफिट। ठीक है जी, यही दो हिस्से होते हैं। उन्होंने कहा कि जो प्रॉफिट है उसके भी देखिए, एक तो होता है हमारा वेरिएबल कैपिटल जो कि लेबर है, और प्रॉफिट में से एक तो वो मशीन खरीद लेगा, दूसरा उसकी सरप्लस वैल्यू हो जाएगी। इस तरीके से उन्होंने बताया कि इसका मतलब ये हुआ कि ये दो हिस्से जो हैं ये चले जाएंगे कैपिटलिस्ट के पास है, जो कैपिटलिस्ट होगा, और ये वाला जो होगा ये वर्कर के पास होगा। यानी कि जो कैपिटलिस्ट होगा वो चाहेगा कि डब्ल्यू इसमें कमी आए, इसको वो बढ़ाएगा। इतनी सी बात आपको याद रखनी है, यानी कि वो पूंजी को बढ़ाने का प्रयास करेगा, और जो लेबर को पैसा दिया जा रहा है, जो एक्चुअल में कैपिटल, एक्चुअल में हमारी रियल कैपिटल है, उसको घटाने का कोशिश करेगा। तो यहां पे कि where Y is the output, C is the constant capital, V is the variable capital, S is the surplus value, the rate of profit Marx claim is defined as. अब देखिए प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, यहां पे उन्होंने इक्वेशन दी हुई है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, मान लीजिए कि आपने क्या किया, हजार रुपए का प्रोडक्शन किया, हम मान लेते हैं हजार रुपए में से आपने दो सौ रुपए दे दिए लेबर को, यानी कि एक तरीके से ये क्या हो गया, ये हो गया आपका we variable capital. और हम मान लेते हैं कि आपने क्या किया, तीन सौ रुपए एक तरीके से आपने माना कि ये भाई मेरे हैं क्योंकि मशीन मैंने लगाई है, कैपिटलिस्ट ने मशीन लगाई है, बट जो लेबर आएगा वो तो केवल खाली हाथ आएगा, खाली हाथ से तो बिजली ठीक होगी नहीं। जब लेबर बिजली ठीक करने के लिए आएगा तो मालिक उसको बिजली की एक टूल किट देगा ताकि वो बिजली ठीक कर सके। अब ये जो वी है ये कहलाएगा एक तरीके से सी, और जो पांच सौ रुपये बचा उसको हमने कहा सरप्लस वैल्यू एस। ठीक है जी, इसका मतलब ये दो पैसे किसके पास चले जाएंगे, कैपिटलिस्ट के पास, और केवल ये वाला पैसा किसके पास जाएगा, लेबर के पास। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि रेट ऑफ प्रॉफिट कैसे निकालेंगे। रेट ऑफ प्रॉफिट का मतलब है कि दो सौ रुपये तो मतलब सर जो प्रॉफिट आया वो कितना आया, पांच सौ रुपये का आया, ठीक है जी, यानी कि और यहां लिख देंगे V plus C, यानी कि ये उसका इन्वेस्टमेंट है। तो उसने कितना इन्वेस्टमेंट किया मैं आपको दोबारा बता देता हूं बच्चों, आप कंफ्यूज मत होइएगा। R equal to S C plus V, ये फार्मूला है। इसका मतलब रेट ऑफ प्रॉफिट निकालते हैं तो आप पहले देखते हो आपने कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट किया। मान लीजिए मैंने अस्सी रुपए का इन्वेस्टमेंट किया और सौ रुपए मिले, तो कैसे निकालोगे, बीस को डिवाइड कर दोगे अस्सी से, सिंपल तरीका है। इसी तरीके से यहां पे अगर आप निकालोगे तो जो प्रॉफिट हुआ है वो कितने रुपए का हुआ है, पांच सौ का, और ये कितना है टू हंड्रेड प्लस थ्री हंड्रेड, तो इसका मतलब अगर परसेंटेज में निकालेंगे तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, इसका मतलब ये है। तो बच्चों ये वाला फार्मूला मुझे आपको, मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। V को अगर हम डिवाइड कर दें तो इसको बोलेंगे S V, V V, V by B और सी बाय we. तो फार्मूला बना S upon V plus one, one plus C by V. तो यहां पे एस अपॉन we का मतलब है एक्सप्लोटेशन रेट है, यानी किस रेट से एक्सप्लोटेशन हो रहा है। तो इस केस में बात करें कि एक्सप्लोटेशन रेट कितना है, तो एस की वैल्यू है हमारी 500, और वी की वैल्यू है 200, तो जो एक्सप्लोइटेशन रेट है वो 2.5 है। <coughs> ठीक है जी। अगर हम बात करें और, अब देखिए मैं आपको यह भी बता देता हूं कि अगर आप इस एस को बढ़ा देते हो और इसको कम कर देते हो वी को, तो जो एक्सप्लोइटेशन होगा वो बढ़ेगा। एक्सप्लोइटेशन बढ़ने का मतलब है कि जो आपका रेट ऑफ प्रॉफिट है वो भी बढ़ेगा। तो रेट ऑफ प्रॉफिट किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है? लेबर को ज्यादा एक्सप्लॉइट करके। लेबर को ज्यादा एक्सप्लॉइट कर कैसे किया जा सकता है कि लेबर यानी कि जो वी है उसको कम पैसे दिए जाएं और सरप्लस ज्यादा रख लिया जाए। इससे क्या होगा, जो रेट ऑफ प्रॉफिट है वो बढ़ेगा। सिंपल सी बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा एक और तरीका है एक्सप्लॉइट करने का, वो ये वाला है, सी अपॉन वी. इसका मतलब ये हुआ कि आप सी की वैल्यू को बढ़ा दो, चाहे वी कांस्टेंट रहे, तभी भी आप एक्सप्लोइटेशन को बढ़ा सकते हो, लेबर को मतलब एक तरीके से प्रॉफिट को बढ़ा सकते हो। भाई सिंपल सी बात है कि अगर आप सी अपॉन वी नीचे की तरफ है, नीचे की तरफ होने का मतलब है कि अगर आप सी की वैल्यू को बढ़ाओगे यानी कांस्टेंट कैपिटल को बढ़ाओगे तो जो रेट ऑफ प्रॉफिट है वो बढ़ जाएगा। यानी कि रेट ऑफ प्रॉफिट को दो तरीके से बढ़ाया जा सकता है। पहला कि आप वी को घटा दो, दूसरा सी को बढ़ा दो। इतनी सिंपल सी बात है, या तो वी को घटा के और दूसरा सी को बढ़ाकर। लेकिन वी को घटाया नहीं जा सकता। क्यों नहीं घटाया जा सकता? क्योंकि ऑलरेडी पैसा जो मिल रहा है वो सब्सटेंस लेवल पे मिल रहा है, इसीलिए केवल इस सी को बढ़ाया जाएगा। देखिए आप फॉर्मूले को ध्यान से समझिएगा, मैं आपको एक बार दोबारा लिख देता हूं। R equal to S V upon one plus C V. देखिए इस वाले फार्मूले को ध्यान से समझिए, मैं एक बार फिर से प्रयास करूंगा और मैं एक बार इसको लिख देता हूं, आपको आसानी रहे। जैसे 500 है divided by 200 upon 1 plus C की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू 300 है डिवाइडेड बाय 250। ठीक है, मैं थोड़ा सा छोटा भी कर लेता हूं, इधर से ले लेता हूं। ठीक हो गया ये कि आर जो है वो किसका फार्मूला क्या है, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझें तो S upon V one plus C upon में वी, ये हमने ऑलरेडी समझ लिया है। तो यहां पे हम समझते हैं कि एस की वैल्यू कितनी है। एस मान लीजिए हमने माना कि एस जो हम जो दे रहे हैं वो दे रहे हैं 500 और जो वेरिएबल है वो 200 है, divided by one plus C, C की वैल्यू यानी कि हम कितना कांस्टेंट कैपिटल है हमारी 300 और वेरिएबल कैपिटल है 200। तो इसका मतलब ये हो जाएगा हमारा 2.5 और ये भी हो जाएगा 2.5। इसका मतलब एक्सप्लोइटेशन का रेट 1 है। अब इस 1 के रेट को बढ़ाना है तो दो तरीके। पहला तरीका तो क्या है कि हम वी को कम कर दें। पहला तरीका क्या है, वी को क्या कर दें, कम कर दें। तो वी कम करने से एक्सप्लोइटेशन बढ़ जाएगा। अब इसमें करके देख लीजिएगा, अगर आप वी को 100 मान लो तो ये 600 हो जाएगा, जबकि ये 100 हो जाएगा, divided by 1 plus 300 upon 100। तो डेफिनेटली जो इसकी वैल्यू है ये 6 हो जाएगी, ये हो जाएगी 4, तो यानी कि ये 1.5 हो जाएगा। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि एक्सप्लोइटेशन को बढ़ाने का तरीका, रेट ऑफ प्रॉफिट को बढ़ाने का तरीका है कि जो वी है उसको कम कर दिया जाए। एक और तरीका है वो ये है कि जो सी है कांस्टेंट है उसको बढ़ा दिया जाए। कैसे बढ़ा दिया जाए? मान लीजिए ये हमारा पहले की तरह 500 ही रहता है और ये 200 ही रहता है, डिवाइडेड बाय 1 प्लस, अब सी को बढ़ाया जाएगा, यानी कि बार बार आपको क्या होगा, सी की वैल्यू को बढ़ाया जाएगा, यानी कि एक तरीके से जो वी है उसको घटा के सी की वैल्यू को बढ़ा दिया जाएगा। तो, तो भी अगर मान लीजिए ये 400 हो जाए और ये 100 हो जाए, कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप चाहते हो रेट ऑफ प्रॉफिट को बढ़ाना, तो रेट ऑफ प्रॉफिट को बढ़ाने के दो ही तरीके हैं, पहला वी को घटाना, दूसरा सी को बढ़ाना। तो जो कैपिटलिस्टिक है वो सी को लगातार बढ़ाता चला जाएगा, यानी कि वो रियल कैपिटल में, यानी कि जो लेबर है उसमें इन्वेस्टमेंट ना करके फिजिकल कैपिटल में इन्वेस्टमेंट करेगा, जिससे उसका प्रॉफिट बढ़ेगा। लेकिन यहीं से उसके पतन की शुरुआत हो जाती है। कैसे प्रोडक्शन शुरुआत हो जाती है? क्योंकि एक तो उससे ओवर प्रोडक्शन होगा जो बिकेगा ही नहीं, लेस कंजम्पशन होगा और ह्यूज अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो जाएगा। यानी कि ये जो कैपिटल एक्युमुलेशन है इसी की वजह से पूंजीवाद समाप्ति की ओर बढ़ना शुरू कर देता है। तो यहां पे बच्चों किस तरीके से डाउनफॉल आता है उसके बारे में उन्होंने बताया। मैं आप डाउनफॉल होता है। In Marx view capital, capital accumulation play a most important role in destruction of capitalism. More of capital accumulation and continuous improvement in technology lead more competition amongst capital. यानी कि कंपटीशन हो जाएगा कैपिटल के बीच में, माल उनका बिकेगा नहीं, स्मॉल जो कैपिटलिस्ट होंगे वो खत्म हो जाएंगे, लेबर फोर्स बड़ी हो जाएगी, लार्ज मात्रा में अनएम्प्लॉयमेंट लोग होंगी और ये अनएम्प्लॉयमेंट लोग विरोध करेंगे, एक दूसरे के खिलाफ आएंगे और धीरे धीरे करके दो वर्ग बन जाएंगे, एक बड़े कैपिटलिस्ट जिनके पास बड़ी बड़ी पैसा है, बड़ी बड़ी पूंजी है, दूसरे तमाम लेबर फोर्स, और इस लेबर फोर्स और कैपिटलिस्ट में संघर्ष होगा। इस संघर्ष की वजह से ही कैपिटल का एंड होगा। और कार्ल मार्क्स ने इसके बाद सोशलिज्म की बात की। मार्क्स ने कहा कि capitalism dig its own grave, यानी कि जो कैपिटलिज्म है वो उस बत्तख के बराबर है जो अपने बच्चे को खुद ही खाता है, और उसकी वजह से एक नया सिस्टम पैदा हो जाएगा जिसको कि आप सोशलिज्म कहते हो। तो बच्चों ये कार्ल मार्क्स की पूरी की पूरी थ्योरी है जो मैंने आपसे डिस्कस की। यहाँ पे कुछ क्रिटिसिज्म भी है जिनके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। एक तो ये है कि उन्होंने जिस तरीके से बताया कि जो, जो मेटलिस्टिक इंटरप्रिटेशन है हिस्ट्री का, कि जितने भी परिवर्तन हुए वर्ग संघर्ष की वजह से हुए, ये बिल्कुल सही नहीं है। कई परिवर्तन बिना वर्ग संघर्ष के भी होने हैं, देखे गए हैं। इसके अलावा theory of surplus value is unreal, पूरी तरीके से सही नहीं है। इसके अलावा Marx is a false prophet, Falling tendency of profit not correct, ये भी बिल्कुल सही नहीं है। इसके अलावा Marx could not understand flexibility of capitalism. देखिए कैपिटलिज्म बहुत बड़ा फ्लेक्सिबल है। कैपिटलिज्म में सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि हर व्यक्ति अपने कैपेसिटी, कैपेसिटी के अकॉर्डिंग काम कर सकता है, जिसके बारे में उन्होंने बात नहीं की। कैपिटलिज्म में मध्यम वर्ग भी पैदा हुआ, मध्यम वर्ग भी खूब फला फूला। इसके अलावा साइक्लिकल थ्योरी रॉन्ग है, जिस तरीके से उन्होंने परिवर्तन बताया वो सही नहीं है। और एक तरीके का स्टैटिक एनालिसिस, बाकी की सभी चीजों को, इन्वेस्टमेंट को, पॉपुलेशन को, सोशल चेंज को उन्होंने कांस्टेंट मान लिया है। तो बच्चों ये कुछ क्रिटिसिज्म है। अल्टीमेटली जो उनकी थ्योरी है वो क्रांतिकारी रही, उन्होंने जीवन के कई पहलुओं में परिवर्तन लेकर आई। और मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको कार्ल मार्क्स की जो सोशल थ्योरी है, जो, जो विचार है, वो आपको आ गए होंगे समझ में। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।